माँ चाहती है कि निवी प्रेशर कुकर की तीन सीटी के बाद चूल्हे को बंद कर दे, पर निवी तो अपनी नई किताब पढ़ना चाहती है। चलिए पता लगाएँ कि वो कि वो ये दोनों काम अपनी चालाकी से कैसा पूर, कैसे पूरा करती है। नमस्कार सभी को, मैं हूँ आपकी स्टोरी टेलर और आज हम सुन रहे हैं कहानी एक मज़ेदार योजना, जिसे लिखा है राहुल राघवन ने और जिसके चित्र बनाए हैं रवि गुप्ता ने। तो फिर जानते हैं कि क्या हुआ इस कहानी में। ये कहानी है प्रथम बुक्स द्वारा और इसका पठन स्तर है तीन। निवी, कुकर की तीन सीटी होते ही गैस चूल्हा बंद कर देना ठीक है? माँ ने कहा। माँ रात के खाने के लिए सब्ज़ियाँ लेने बाज़ार जा रही है। निवी चेहरे बनाती है। थम, वो अपनी किताब नीचे रख देती है। ए, वो कुकर को जीभ चिढ़ाती है। निवी अपना पाँव ज़मीन पर थपथपाती है। वो सीटी के बजने का इंतज़ार करती है। देर तक इंतज़ार करती है। तभी उसके दिमाग में एक योजना आती है। निवी बेलन उठाती है और उसे चूल्हे के पास रख देती है। फिर वो उसके पीछे टमाटर और आलूओं की एक कतार बनाती है। फिर बारी आती है रसम और दाल के वाले बड़े करछुल की। निवी उसको कुकर के ठीक ऊपर बने ताक के किनारे बड़ी ही सावधानी से रख देती है। फिर वो नानी के पाँच चम्मचों को खड़ा करती है। ये वही चम्मच हैं जो नानी अपनी पतली खिचड़ी खाने में इस्तेमाल करती हैं। और आखिर में निवी अपनी प्रिय प्लास्टिक की गेंद को प्रेशर कुकर की सीटी की सीध में शेल्फ पर रख देती है। वुश! गेंद थोड़ा सा हिलती है। वुश! थोड़ा और। वुश! तीसरी बार गेंद लुढ़कने लगती है। निवी खुशी के मारे कूदती है, ताली बजाती है और खुद ही सीटी भी बजाती है। गेंद चम्मचों से टकराती है, चम्मच करछुल पर गिरते हैं और करछुल झूल कर ताक के से नीचे गिरता है। करछुल आलूओं से टकराता है, आलू टमाटर से और टमाटर बेलन से। बेलन चूल्हे के नॉब यानी स्विच से टकराता है, धाड़। नॉब घूम जाता है और चूल्हा बंद हो जाता है। निवी प्रेशर कुकर को सावधानी से खोलती है। अंदर स्वादिष्ट पके हुए चावल हैं। निवी वापस जाकर खुशी खुशी अपनी किताब पढ़ने लगती है।
अच्छी थी कहानी। अच्छा, आप भी अपना एक अनोखा यंत्र खुद बना सकते हैं। निवी एक तरह की मशीन का निर्माण करती है जिसे रूब गोल्डबर्ग मशीन कहते हैं। ये मशीन कारण तथा प्रभाव के सिद्धांत पर काम करती है। ये वही है जैसे जब आप कैरम बोर्ड पर पड़ी गिट्टी को स्ट्राइकर से मारते हैं और वो गिट्टी दूसरी गिट्टी से टकराती है और पॉकेट में चली जाती है। रूब गोल्डबर्ग की मशीन में वस्तुओं की श्रृंखला होती है जो छोटे छोटे कार्य करते हैं। ये सभी मिलकर जटिल प्रकार से एक साझे उद्देश्य को पूरा करते हैं। बेशक आसान तरीके से काम करना ज़्यादा सरल होता है, पर एक ऐसी मशीन का निर्माण करना जो ये सब कर पाए वाकई ज़्यादा मज़ेदार होता है। चलिए कोशिश करते हैं एक रूब गोल्डबर्ग मशीन बनाने की, चम्मच देने वाली मशीन। तो उसके लिए आपको चाहिए होगा एक पतली कॉपी जिसे हम सिलेंडर की तरह गोल आकृति में मोड़ लेंगे, ढलान के लिए चिकनी और लंबी छड़ें, दो मोटी किताबें, दो स्केल, एक मार्कर, एक रबड़, एक गेंद, तीन कॉपियाँ, एक हल्का प्लास्टिक का मर्तबान, रस्सी का गोला, एक चम्मच, एक पतीला और एक छोटा चिकना डंडा। तो हमें इन सभी चीज़ों को इस तरह से सेट करना है जैसा आपको चित्र में दिखाया गया है। अब सिलेंडर को ढलान पर धक्का दीजिए। सिलेंडर दो सीधी खड़ी हुई किताबों से जाकर टकराएगा। किताबें स्केल पर गिरेंगी जिसको हमने मार्कर पर संतुलित किया हुआ है। ऐसा करने से गेंद उछलेगी। गेंद तीन कॉपियों से टकराएगी। कॉपियां दूसरे स्केल पर गिरेंगी जिसे हमने रबड़ पर संतुलित किया हुआ है। एक मर्तबान जिसे हमने स्केल के दूसरे कोने में रखा है एक रस्सी से जुड़ा हुआ है। रस्सी को ऊपर एक चिकने डंडे पर लपेटा हुआ है। रस्सी का खाली सिरा एक चम्मच से बांध दिया गया है। जब मर्तबान ऊपर होता है तब तीसरी कॉपी स्केल पर गिरती है। ऐसा होने पर रस्सी नीचे गिरती है और साथ में चम्मच भी पतीले में गिर जाता है। है ना मज़ेदार? मैं तो एक बार ज़रूर कोशिश करूँगी इसे बनाने की। और इसे देखकर मुझे याद आया कि ऐसा तो डोमिनोज़ का गेम भी होता है जिसमें हम डोमिनोज़ के पीसेस को किसी भी आकार में लगाकर जब एक पीस को गिराते हैं तो बाकी सारे पीस गिर जाते हैं और एक बहुत सुंदर सा डिज़ाइन बन जाता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी और आप भी अपनी एक ऐसी ही मशीन बनाने की कोशिश कर सकते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगली कहानी में। धन्यवाद।